ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की स्थिति लगातार बदलती रहती है, जिसकी वजह से मनुष्य के जीवन में भिन्न भिन्न प्रकार के बदलाव देखने को मिलते हैं। ज्योतिष के जानकारों का ऐसा कहना है कि यदि किसी व्यक्ति की राशि में ग्रह नक्षत्रों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से जीवन में शुभ परिणाम मिलते हैं, परंतु ग्रहों की चाल ठीक न होने के कारण जीवन में एक के बाद एक कई परेशानियां उत्पन्न होने लगती है। बदलाव प्रकृति का नियम है और यह निरंतर चलता रहता है, इसको रोक पाना संभव नहीं है। दोस्तों, ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। कानूनी और व्यावसायिक बैठकें आपके दिन पर हावी हो सकती हैं। अपनी शारीरिक देखभाल के लिए समय निकालें। पार्टनर्स और निवेशकों के साथ समय बिताएं, खासकर जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। बचे हुए कामों को पूरा करें, क्योंकि जल्द ही आपको नए मौके मिलने वाले हैं। आप एक अच्छे प्रबंधक हैं जो हर जगह संतुलन बना रहे हैं। प्राथमिकताओं को निर्धारित करना और एक समय में एक ही काम करना आपको मनचाही परिणाम देगा। कई चीजों पर ध्यान केंद्रित करने का परिणाम अव्यवस्था और निष्फलता हो सकती है। सफल लोग कोई अलग काम नहीं करते, वो बस अलग तरीके से काम करते हैं। आप अपने क्रोध और उत्तेजना पर नियंत्रण रखें, अन्यथा आपके बनते हुए काम बिगड़ सकते हैं। आपका आत्मविश्वास अत्यधिक बढ़ा हुआ होगा और इसका कारण केवल आपके मित्र और आपके भाई होंगे। आप किसी भी तरह का फैसला करते हैं तो उसके पीछे आपका मजबूत आत्मविश्वास होगा। आप शांत रहेंगे, अपने काम में अधिक व्यस्त रह सकते हैं। आप अपने मिलने जुलने वालों की बातों और समस्याओं को समझने का प्रयास करें। लोगों के साथ मेलजोल बढ़ाने से आपको बहुत सी बातें पता चलेगी। दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अब भी लाइक करें और भोलेनाथ जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय भोलेनाथ जी लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं आपका सामान्य राशिफल किस तरह से रहने वाला है उसके बारे में। आप भली भांति जानते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है, लेकिन अपना फैसला सुनाने की इस आदत को अपने काबू में रखें। भावनाओं और क्रोध पर नियंत्रण रखना भी जरूरी होगा। चिंतन करना आपके लिए लाभदायक होगा। अपनी वाणी और तर्कों के द्वारा आप किसी को भी अपने पक्ष में कर सकते हैं। रोजमर्रा के कार्यों में अपना मन कम ही लगेगा। आपको अपना लक्ष्य साफ साफ दिख सकता है। कार्यक्षेत्र या ऑफिस में आपको अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है। ऑफिस में किसी कार्य का नेतृत्व आपको मिल सकता है। दोस्तों, अगर हम ध्यान में रखने वाली बातों के बारे में बात करें तो सफलता खुद आपके पास पहुंच सकती है। किसी विषय पर भाइयों और मित्रों से राय ले सकते हैं।
व्यापार में निवेश या किसी सौदे के संबंध में आप सही निर्णय नहीं ले पाएंगे। अपनी दिनचर्या में कुछ फेर बदल कर सकते हैं। कुछ अच्छे और फायदेमंद प्रस्ताव आपको मिल सकते हैं। किसी भी काम के लिए कोई आपत्ति ना जताए। जहां जरूरी हो वहां पर आपको समझौता भी करना पड़ सकता है। बहुत सारा काम अपने हाथों में ना ले। सामूहिक तौर पर किए जाने वाले कार्यों में सफलता की अधिक उम्मीद है। किसी उलझी हुई स्थिति में आपको ध्यान देना पड़ सकता है। पुराने मित्रों से मुलाकात का योग है। दोस्तों, अगर हम धन राशिफल की बात करें तो सफलता का स्वाद लेने के लिए नए करियर की तरफ ध्यान केंद्रित करें या स्वरोजगार की शुरुआत के बारे में सोचें। अपना नया नाम और पहचान बनाएं ताकि लोग आपका सम्मान करें। यह समय अपनी बुद्धिमत्ता से काम करने का है, लेकिन अपने शुभ चिंतक से सलाह लेना भी अच्छा विचार है। अपनी कंपनी के उत्पादकों की बिक्री या सेवाओं को बढ़ाने के लिए कई शानदार विचार आपके दिमाग में आ सकते हैं। मनचाही परिणाम पाने के लिए अपनी प्राथमिकताओं पर विचार करें और एक समय में एक ही कार्य करें। आपके पास प्रबंधन का बेहतरीन कौशल है और आप निपुणता के साथ पेशेवर मांगों को पूरा करेंगे। दोस्तों, अगर हम करियर राशिफल की बात करें तो अगर आप फार्मेसी या किसी चिकित्सा संबंधित क्षेत्र से जुड़े हैं तो शायद आपको विदेश जाने का कोई अवसर मिल सकता है। आपको इस अवसर के बारे में सोचना चाहिए, खासतौर से तब जबकि आपने पहले कभी इस अवसर को ठुकराया दिया हो। यह अवसर काफी रोचक है और भविष्य में आपको लाभ देगा। अगर आप अपने आराम को एक तरफ रखकर सोचें तो आपके करियर में वृद्धि होगी। दोस्तों, अगर हम लव राशिफल की बात करें तो अपनी चाहत को व्यक्त करने के लिए स्वयं शुरुआत करें, न कि अपनी क्रोध की ओर से पहल की प्रतीक्षा करें। आपके नम्र मिजाज के आगे बड़े बड़े अहंकारी ढेर हो सकते हैं, इसलिए पूरे आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़े। जिसे हम दिलो जान से चाहते हैं उसके साथ हम रोमांटिक रिलेशनशिप के साथ साथ भावनात्मक रिश्ता भी शेयर करते हैं। दिन उतार चढ़ाव वाला है, बस अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें। प्यार में यह बात भी मायने रखती है कि आप कितने कलात्मक हैं और अपनी चाहत का इजहार कैसे करते हैं। दोस्तों, स्वास्थ्य राशिफल की अगर बात करें तो आपके साथ आग या आग के किसी भी उपकरण से कोई चोट या दुर्घटना होने के संकेत बन रहे हैं। किसी भी तरह की घटना से बचने के लिए बेहतर होगा कि आप आग या किसी भी तरह के गर्म उपकरणों से दूर रहें। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशि के बारे में। अब बात करते हैं, घर में जरूर रखें मिट्टी का घड़ा। ऐसा करने से मिलता है विशेष लाभ, जाग जाती है सोई हुई किस्मत। भारत में पुराने समय से ही पानी को मिट्टी के घड़े में रखा जाता है। मिट्टी के घड़े में रखे गए पानी को सेहत के लिए उत्तम माना गया है और यही वजह है कि आज के दौर में भी कई लोग फ्रिज का ठंडा पानी पीने की जगह घड़े का पानी पीना पसंद करते हैं। घड़े का पानी प्राकृतिक तौर पर ठंडा रहता है और स्वास्थ्य के लिए सही माना जाता है। वही वास्तुशास्त्र में भी मिट्टी के घड़े का उल्लेख किया जाता है।
वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में मिट्टी का घड़ा होना शुभ होता है और इससे विशेष लाभ मिलता है। तो आइए जानते हैं कि वास्तुशास्त्र में घड़े से जुड़ी कौन कौन से टिप्स दी गई है और इससे जुड़ा लाभ क्या है। वास्तुशास्त्र के अनुसार घर में मिट्टी का घड़ा होने से शुभ लाभ मिलता है और घर में बरकत बनी रहती है। इसलिए अपने घर में मिट्टी का घड़ा जरूर रखें। मिट्टी के घड़े को किचन में ही रखना चाहिए और इसकी दिशा उत्तर होनी चाहिए। दरअसल उत्तर दिशा में घड़ा रखने से शुभ फल जल्दी मिलता है, इसलिए घड़े को इसी दिशा में रखें। अगला है, स्थापित होती है सकारात्मक ऊर्जा। जिन लोगों के घरों में अक्सर लड़ाई झगड़ा होती है और जिन पति पत्नी की आपस में नहीं बनती है, वो अपने घर में पानी का मटका जरूर रखे। पानी का घड़ा घर में रखने से घर की नकारात्मकता खत्म हो जाती है और घर में प्रेम स्थापित हो जाता है। अगला है, ऑफिस में भी रखे घड़ा। दफ्तर या ऑफिस में घड़ा रखने से ऑफिस का वातावरण अच्छा बन जाता है। दरअसल घड़े को दफ्तर में रखने से नकारात्मक ऊर्जा खत्म हो जाती है और कार्यस्थल में प्रगति होने लगती है। अगला है, बच्चों की किस्मत चमकेगी। घर में घड़ा रखने से बच्चों के जीवन पर अच्छा प्रभाव पड़ता है और बच्चों को हर कार्य में सफलता मिलने लग जाती है। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में घड़ा रखने से इसका सबसे ज्यादा लाभ परिवार के मंझले बेटे को मिल जाता है। आखिरी है, भय होता है खत्म। जिन लोगों को भय लगता है वो अपने घर में घड़ा रख ले। घड़ा रखने से भय नहीं लगेगा और दिल मजबूत बन जाता है। साथ में ही आपके ऊपर वरुण देव का कृपा भी बन जाती है और घर में पानी की कोई कमी नहीं रहती है। दरअसल वरुण देवों को जल का देवता कहा जाता है और इनका निवास घड़े में माना जाता है। तो दोस्तों यह थी घर में मिट्टी का घड़ा रखने के कुछ लाभ। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।